नमस्कार, मैं हूं राहुल राजपूत। आप देख रहे हैं Sabse Bada Mudda. सुभाषपा अध्यक्ष op rajbhar की एक सलाह उनके और एसपी गठबंधन में एक बड़ी दरार की तरह साबित हुई। अखिलेश को एसी कमरे से बाहर निकल जनता के बीच जाने की सलाह देने वाले op rajbhar अब गठबंधन की सवारी छोड़ सकते हैं। इस बीच एक एसी वाली कार की कहानी सामने आने के बाद गठबंधन की दरार बढ़ती दिख रही है। ऐसे में Sabse Bada Mudda में सवाल उठता है कि साइकिल की गाड़ी राजभर को क्या पड़ी भारी। चार पहिया गठबंधन के बचे हैं 4 दिन। एसपी से तनातनी, बीजेपी से SBSP की क्या बात बनी। अखिलेश पर सवाल राजभर का होगा क्या महान दल वाला हाल। अखिलेश से क्यों दूर हो रहे गठबंधन के साथी। हालांकि इन्हीं सवालों के साथ मेहमानों से चर्चा करेंगे, लेकिन जिस तरीके से अब सवाल लगातार उठ रहे हैं SBSP के अध्यक्ष om prakash rajbhar के अखिलेश पर दिए गए एसी वाले बयान को लेकर, हालांकि अब गिफ्ट वाली कार को लेकर भी सियासत तेज हो गई है। समाजवादी पार्टी ने राजभर को तोहफे में लग्जरी कार दी थी जो एसपी के सचिव के नाम से रजिस्टर्ड है। तो वे om prakash rajbhar ने कहा कि मैंने akhilesh yadav से कोई कार तोहफे में नहीं ली है। इससे पहले महान दल के केशव देव मौर्य को भी एसपी ने कार गिफ्ट की है। केशव देव के गठबंधन तोड़ने के बाद akhilesh yadav ने कार को वापस मंगवा लिया। तो जिस तरीके से अब एसी वाली कार वाली राजनीति हो रही है, हालांकि om prakash rajbhar सामने आ चुके हैं। उनका कहना है कि ऐसी कार कोई भी समाजवादी पार्टी की तरफ से नहीं मिली, लेकिन जो चीजें सामने आ रही है उसमें यह कहा जा रहा है कि akhilesh yadav ने अपने गठबंधन के साथियों को कार गिफ्ट की थी।
om prakash rajbhar और akhilesh yadav के बीच विवाद थमता हुआ नजर नहीं आ रहा है। अब एक और नई जानकारी सामने आई है। जानकारी ये है कि चुनाव से पहले केशवदेव मौर्य की तरह om prakash rajbhar को भी समाजवादी पार्टी ने एक फॉर्च्यूनर गाड़ी गिफ्ट में दी थी। ये पता लगाने के लिए और जानने के लिए इस वक्त पार्क रोड पर जो सुभाषपा का ऑफिस है वहां पर आए हैं। हालांकि यहाँ om prakash rajbhar मौजूद नहीं है, लेकिन जो पार्टी के कुछ पदाधिकारी हैं वो यहाँ पर हैं, उनसे बातचीत करने की कोशिश करते हैं। पार्टी कार्यालय के प्रभारी हैं। भाई साहब, क्या नाम होगा, शुभ नाम?
धर्म प्रकाश चौधरी।
धर्म प्रकाश जी, ये बात सामने आ रही है कि समाजवादी पार्टी की तरफ से om prakash rajbhar को एक फॉर्च्यूनर गाड़ी गिफ्ट की गई थी, जिसका इस्तेमाल आप लोग करते हैं।
आपको क्या लगता है om prakash rajbhar जी एक फॉर्च्यूनर गिफ्ट लेंगे? जो उतना बड़ा भाजपा सरकार में सत्ता को लात मार सकते हैं, तो एक फॉर्च्यूनर के लिए समाजवादी फॉर्च्यूनर लेंगे?
ये सब खबरें निराधार है, ऐसा कुछ कोई बात नहीं है।
अच्छा, लेकिन कुछ लोग बोल रहे हैं कि वो फॉर्च्यूनर समाजवादी पार्टी के एक सचिव के नाम से रजिस्टर्ड है और यहीं खड़ी रहती थी, जिसका इस्तेमाल पार्टी के लोग करते थे, om prakash rajbhar भी करते
हमारा समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन है तो लोग आते जाते रहते होंगे।
थे। ठीक है, तो मेरे साथ थे जो यहाँ के प्रभारी हैं पार्टी कार्यालय का, जो पार्टी कार्यालय जो स्थित है पार्क रोड पर, यहाँ के प्रभारी का ये कहना है कि
लोग हैं उनके बीच में काम करने की।
और हमारे साथ मेहमान जुड़ चुके हैं। सबसे पहले परिचय करवा दें, आलोक अवस्थी जी प्रवक्ता बीजेपी, इसके अलावा भुवन जोशी जी प्रवक्ता समाजवादी पार्टी और साथ ही साथ उमाशंकर राजभर जी प्रवक्ता SBSP हमारे साथ जुड़े हैं। आप सभी का सबसे बड़ा मुद्दा में स्वागत है। चर्चा की शुरुआत उमाशंकर राजभर जी आपसे करना चाहते हैं। जो गाड़ी समाजवादी पार्टी की तरफ से दी गई om prakash rajbhar को, क्या उसमें आपने भी सवारी की?
राहुल जी, पहले तो इस बात को आप ध्यान रखिए, इस तरह की कोई गाड़ी गिफ्ट में नहीं ली गई है। हमारे जो फुल टाइमर कार्यकर्ता है, पार्टी के पास कम से कम 15 से 20 गाड़ियां हैं फोर व्हीलर, और जो माननीय नेताजी चलते हैं वो इनोवा से चलते हैं, वह बहुत पुरानी उनकी गाड़ी है। अरविंद जी चलते हैं, उनकी 2016 की गाड़ी फॉर्चूनर है। इस तरह जो आरोप लगाया जा रहा है गलत है। ऐसे फुल टाइमर कार्यकर्ता, क्योंकि अभी आजमगढ़ में चुनाव था तो हो सकता है कोई सपा हमारा गठबंधन था, कोई कार्यकर्ता आया होगा या हमारे जो फुल टाइमर कार्यकर्ता है लेके यूज किए होंगे, लेकिन इस तरह से कहिए कि माननीय नेता अखिलेश जी ने उनको गिफ्ट में दिया है, तो ऐसी कोई बात नहीं है, इसमें सफाई कोई बात नहीं बनती।
लेकिन उमाशंकर जी, जिस जगह वो गाड़ी खड़ी है, जो फोटो सामने आई है, जो तस्वीर सामने आई है, हमें तो नहीं लगता कि कोई मिलने आया होगा।
राहुल
बाकायदा टीन शेड लगा, गाड़ी एकदम सही जगह खड़ी, धोई पोछी गाड़ी, कहीं कोई दाग नहीं, नंबर भी बेहतर, और जब उसे सर्च किया जाता है तो नाम आता है, ये तो समाजवादी पार्टी के नाम पर इस गाड़ी का रजिस्ट्रेशन है।
नहीं, पहले राहुल जी देखिए, पहले तो पुराने मॉडल की गाड़ी है, पहले उसको देखिए फॉर्चूनर को, वह पुराने मॉडल की गाड़ी है, यानी पुरानी गाड़ी, कम से कम वह गाड़ी 5 साल पुरानी दिख रही है। तो कोई कार्यकर्ता यूज किया होगा। हमारा आज भी सपा के साथ गठबंधन है, हम गठबंधन में है, तो कोई कार्यकर्ता आया होगा।
तो सर गाड़ी कहाँ गई?
और इस तरह से आरोप लगाना गिफ्ट में, ऐसी कोई बात नहीं।
समाजवादी पार्टी वापस ले गई क्या, जैसे महान दल से वापस ले ली थी?
तो महान दल का हो सकता है, ऐसी मैंने बताया कि ऐसी बीसों गाड़ियां हैं जो फुल टाइमर कार्यकर्ता है, वो हमेशा दिन रात लेके चलते हैं। तो हो सकता है कि आजमगढ़ में अभी उपचुनाव था, कोई कार्यकर्ता लेके आया हो, लेकिन इस तरह से कोई गिफ्ट में नहीं कार।
ठीक है, भुवन जोशी जी, क्या यह गठबंधन बीजेपी के खिलाफ तैयार किया गया था कि हम सब आते हैं एक साथ, लेकिन यह तो अब नजर आ रहा है कि यह तो कार वाला गठबंधन था जो कि अब बेकार होता जा रहा है।
राहुल इस बात को बता दीजिएगा, ध्यान रखिए।
उमाशंकर जी, भुवन जोशी जी से सवाल है, भुवन जोशी जी से अभी आते हैं, बहुत वक्त है अभी आज हमारे पास।
अच्छा ठीक,
देखिए, जो गठबंधन था वो उस गठबंधन था वो जो भारतीय जनता पार्टी लगातार जो हेट पॉलिटिक्स करती है,
सर है या था, इसमें भी जरा साफ कर दीजिए।
मैंने कहा जो गठबंधन हुआ था 2022 में, वो इसलिए हुआ था कि भारतीय जनता पार्टी जो हेट पॉलिटिक्स से उत्तर प्रदेश का सौहार्द खत्म करनी है, उस सौहार्द को पुनः स्थापित करना है। इसके लिए राष्ट्रीय अध्यक्ष ने फैसला लिया था कि छोटे छोटे पार्टियों से गठबंधन हो। और मैं आपके विषय में आना चाहता हूँ, आप इसके विषय में मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि गठबंधन धर्म निभाने की जिम्मेदारी दोनों पक्षों की होती है। दो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उनकी जिम्मेदारी होती है, उनमें क्या कोई आदान प्रदान, किस तरह से रणनीति बनाई गई, क्या हुई, ये रणनीति का हिस्सा हम लोग नहीं होते। और हमारा कथन बिल्कुल साफ है, देश की और बहुत बड़ी लड़ाई है। हमारा भी समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता की हैसियत से हमारा भी ऐसा कदबद्ध नहीं हुआ है कि हम इन बेकार की चीजों में बहस करें कि कार कौन दे रहा है और कार कौन ले रहा है, ये हमारी चर्चा का विषय है।
सर क्यों नहीं होगी? आप लोग तो इज्जत रख रहे थे अपने गठबंधन की, अपने साथियों को तो कार दे रहे थे, आराम से टहलते, चुनाव प्रचार करते, चाहे वो विधानसभा का चुनाव होता या आने वाले दिनों में लोकसभा का चुनाव या फिर जो चुनाव हुए और भी जो चुनाव होंगे, आराम तो होता उन्हीं की, क्योंकि आप लोग मजबूत होते तो बीजेपी से लड़ने में आसानी होती। चार लोगों से मिलने के लिए गाड़ी तो चाहिए ही, अगर समाजवादी पार्टी दे दी तो बुराई क्या है, अगर दी है तो हमें भी भरनी चाहिए।
देखिए मैं आपसे कहना चाहता हूँ, जब ये राजनीतिक लड़ाई लड़ी जाती है तो प्रचार की आवश्यकता, प्रचार के लिए क्या बड़े नेताओं के बीच में तय हुआ ये छोटे कार्यकर्ताओं को नहीं पता होता है। ये अगर उनको मौर्य जी को कार दी है, उन्होंने वापिस करी है, तो ये बात बयान है।
लेकिन तब पता चलता है ना सबको सर, भुवन जोशी जी, जब कार वापसी हो जाती है, बड़ी गाड़ी वापसी हो जाती है, मांग ली जाती है समाजवादी पार्टी की तरफ से, तब लोगों को पता चलता है अच्छा ये भी बात हुई थी, गठबंधन में ये भी सहमति बनी थी।
तो आपके पास ये चित्र है कि वो गाड़ी कोई वापिस हुई है या नहीं हुई है, ये आपके पास कोई सबूत है क्या?
लेकिन मेरे पास ये चित्र है कि वो SBSP के दफ्तर में गाड़ी खड़ी है, उसका नंबर चेक किया जाता है जो रजिस्टर्ड है समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता के नाम पर। अब वो जो तस्वीर आई है सर, उस तस्वीर पर बात कर रहे हैं। SBSP के ऑफिस के बाहर वो खड़ी है, ना कि बाहर, या ना ये ना कहे कि चार दीवारी के बाहर, चार दीवारी के अंदर।
नहीं, इसका विषय तो आप जिनके पास गाड़ी आपको प्राप्त हुई है उनके प्रवक्ता बता सकते हैं या राष्ट्रीय अध्यक्ष बता सकते हैं। हम तो ये कहते हैं सामूहिक रणनीति होती है, सामूहिक रणनीति में कोई संत से कमजोर है तो उसको अगर पार्टी प्रोवाइड करती है तो वो अलग विषय है, लेकिन ये अगर उनकी गाड़ी उनके यहाँ मिलती है, उनके यहाँ मिलती है, तो वो लोग तय करें जिनकी गाड़ी मिलती है। हम लोग तो इतना ही करेंगे, हमारे यहाँ मिली है अगर सुभाषपा की कोई गाड़ी।
ठीक है आलोक जी, ये गठबंधन कार के लिए या फिर बीजेपी की लड़ाई के लिए? अब तो कार वापसी भी हो रही है, महान दल से वापसी हो चुकी है, पता नहीं राजभर जी के पास है कि नहीं।
देखिए, यह है,
देखिए, यह पहचान है एक अपरिपक्व नेता की, जिसको पार्टी जो है चांदी की तस्करी में सजाकर दी गई हो, मुख्यमंत्री का पद चांदी की तस्करी में सजाकर दिया गया हो, उसे कदर नहीं होती। हमने देखा है इसके पहले akhilesh yadav जी का आचरण भी कि जब वो अपनी पार्टी में अपने पार्टी के सीनियर लोग माननीय मुलायम सिंह यादव जी को भी अध्यक्ष के पद से हटा करके बेइज्जत करते हैं, चाचा शिवपाल यादव को पार्टी से बाहर का रास्ता दिखाते हैं, आजम खां की बेइज्जती करते हैं, तो वह दूसरे गठबंधन दलों की क्या इज्जत करेंगे। हमने देखा है किस तरीके से उनके साथ राहुल गांधी जी का गठबंधन हुआ था, उसके बाद हर हमने देखा है कि दोनों एक दूसरे का चेहरा देखना पसंद नहीं करते हैं। मायावती जी ने भी गठबंधन किया लोकसभा चुनावों में, उसके बाद मायावती जी ने भी गठबंधन तोड़ दिया क्योंकि akhilesh yadav जी का स्वभाव ऐसा था। वही हाल हम देख रहे हैं कि अब 2022 के चुनाव में जब उन्होंने कहा हम छोटे दलों को साथ लेकर चलेंगे, राजभर जी की पार्टी का वोट तो चाहिए उनको, लेकिन राजभर जी का सम्मान करना हो तो राजभर जी का सम्मान वो नहीं करेंगे, उनको बैठकों में नहीं बुलाएंगे। जब राष्ट्रपति के प्रत्याशी यहाँ पे आते हैं तो राजभर जी तो गठबंधन दल के नेता है ना, साथ में विधायक जीते हैं ना उनके गठबंधन के, क्यों नहीं बुलाया आपने उनको अपने उस पार्टी के अंदर? केशव देव मौर्य की कैसे बेइज्जती करी गई, उनकी गाड़ी छीन ली गई जाकर के जब वो सर्विसिंग करा रहे थे। किस तरीके से गठबंधन दल के नेताओं के खिलाफ बयानबाजी हो रही है, क्या इस तरीके से होता है?
लेकिन आलोक जी, rajbhar जी को जो गाड़ी दी गई थी वो कहाँ है, पता नहीं चल पा रहा है उसका।
यह एक अहंकार दिखता है। देखिए, यह बात का जवाब तो akhilesh yadav जी देंगे या फिर राजभर जी की पार्टी के प्रवक्ता यहाँ उमाशंकर जी है वो दे पाएंगे। लेकिन हम जो परसेप्शन पे बात कर रहे हैं, राजनीति पर जो एक चेहरा है akhilesh yadav जी का, विपक्ष के नेता है इस समय लोग विधानसभा के अंदर, उनका जो आचरण दिख रहा है वह एक अपरिपक्व नेता का दिख रहा है, अपने गठबंधन के सहयोगियों का सम्मान न करना दिख रहा है, और एक तरीके से यह भी दिख रहा है कि वह अपने मतलब से चीजें देते हैं और जब मतलब पूरा हो जाता है तो उसको घसीट छीन के ले लेते हैं। तो यह एक बहुत ही मुझे लगता है कि राजनीति में ऐसा कोई दल नहीं देखा
जवाब।
ठीक है, कुछ कह रहे हैं भुवन जोशी जी, ये सुनते हैं।
आज तक कि वह गिव एंड टेक में भी ईमानदारी नहीं करता है।
आलोक जी, भुवन जोशी जी,
अभी भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता साथी गठबंधन धर्म पे बहुत बड़ी बड़ी बातें समाजवादी पार्टी के नेता माननीय akhilesh yadav जी को सिखाने का प्रयास कर रहे थे, जिन्होंने पूरे प्रदेश में साइकिल यात्रा करके सत्ता प्राप्त करी। ये जो कहना चाहते हैं उसको मैं समझता हूँ।
अरे राजभर की गाड़ी बता दो भाई, राजभर की गाड़ी क्यों, राजभर जी की गाड़ी में कौन सी गाड़ी पर नजर रखे हुए भाई साहब बता दो।
और मैं आपको बताना चाहता हूँ, गठबंधन मैं गठबंधन धर्म की जगह मेरी बात को दबाया नहीं जा सकता। मेरे को बोलने का समय दिया, मुझे बोलने दीजिए।
अरे राजभर जी की गाड़ी क्यों घसीट रहे हो भाई साहब?
गठबंधन धर्म
केशव देव मौर्य की गाड़ी क्यों घसीटी, इसको जवाब तो दे दो।
आप दे रहा हूं। गठबंधन धर्म निभाना कोई सीखे तो भारतीय जनता पार्टी से सीखे। वीआईपी पार्टी के विधायक खाने का काम आप करते हैं, लोक जनशक्ति पार्टी के सांसद खाने का काम करते हैं, शिवसेना जैसी पार्टी को खत्म करने का काम आप करते हैं जो आपकी सहयोगी रही है। निश्चित तौर पे हमारे नेता माननीय akhilesh yadav जी ने किसी के विधायक या किसी के सांसद या किसी की पार्टी तोड़ने का काम नहीं करा।
तो बड़प्पन जोशी बड़प्पन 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 समाजवादी पार्टी दिखाती, गठबंधन में जो गाड़ी दी वही वापस ले रही है, तो कहां से बड़प्पन है
यह आपके आचरण में और मेरे आचरण हमारी पार्टी के आचरण में। देखिए मैं आपको कहना चाहता हूँ, ये तो गठबंधन की बात है, अब आपके विषय की बात कर रहा हूँ। ये जिनको गाड़ी प्राप्त हुई है, जिनके आप बता रहे उस पार्टी के ऑफिस में खड़े हैं, ये अधिकृत रूप से वो बता पाएंगे ये गाड़ी क्या चाहिए। अगर सुभाषपा की कहीं गाड़ी, मैं कहता हूँ सुभाषपा की कोई गाड़ी अगर समाजवादी पार्टी कार्यालय में खड़ी है तो मैं बताऊंगा।
सर? क्यों देने वाला बता ही नहीं रहा है, लेने वाला कैसे बता दे?
अब ये बस इनके आप कह रहे हो उनके आपकी गाड़ी वहां खड़ी है।
ठीक है, इस सवाल का जवाब ले लेंगे उमाशंकर जी से, लेकिन उमाकांत लखेड़ा जी हमारे साथ है, भी चर्चा में जुड़े हैं, वरिष्ठ पत्रकार। उमाकांत सर,
जी।
सवाल इस बात को लेकर है कि जिस मंशा के साथ ये गठबंधन बना था वो मंशा तो साफ नहीं, लेकिन इस बीच कार वाली राजनीति हो रही है। पिछले दिनों देखा गया महान दल के जो बड़े नेता है उनसे किस तरीके से एक गाड़ी ले ली गई वापस, और अब एक गाड़ी की तस्वीर जो सामने आई वो एसपी के ऑफिस से सामने आई और कहा यह जा रहा है कि akhilesh yadav ने एक गाड़ी om prakash rajbhar को भी दी थी। अब पता नहीं वो गाड़ी कहां है। राजभर साहब की पार्टी कह रही कि ऐसा कुछ नहीं, हमें गाड़ी नहीं मिली। समाजवादी पार्टी कह रही है कि आप राजभर के प्रवक्ता से पूछिए, एसबीएसपी के प्रवक्ता से पूछिए, वो बताएंगे। ये जरा गाड़ी वाली राजनीति क्या है ये भी समझा दीजिए दर्शकों को। क्या ये जिस मंशे के साथ राजनीति होनी थी वो था कि अपने अपने मंशे के साथ या अपनी अपनी मंशा जो लेकर गए थे उसके तहत ये सभी गठबंधन के नेता राजनीति कर रहे थे?
देखिए, मुझे तो गाड़ी राजपूत जी, गाड़ी किसने किसको दी, इससे बड़ा दुर्भाग्य मुझे उत्तर प्रदेश में विपक्ष की जो गाड़ी है उस गाड़ी का जो डावाडोल हो रही है उसको ले बहुत अफसोसजनक है। और उत्तर प्रदेश में जो लोग चाहते होंगे कि उत्तर प्रदेश में एक सशक्त और मजबूत विपक्ष रहे, और लोकतंत्र में हमेशा मजबूत विपक्ष का होना बहुत असंभावी होता है, बहुत जरूरी होता है। और चुनाव में हार और जीत एक सिलसिला होता है, अनवरत सिलसिला लोकतंत्र में होता है। लेकिन ये बड़ी निराशाजनक स्थिति है कि उत्तर प्रदेश में चुनाव हारने के बाद जिस तरह से एक एक करके जो सहयोगी दल है समाजवादी पार्टी के, उससे अलग हो रहे हैं, ये उन सारे लोगों के लिए थोड़ा सा धक्का देने वाले बात है जो चाहते हैं कि विपक्ष मजबूत रहे।
जी
लेकिन राजभर जी का जो भी उन्होंने स्टैंड लिया उसके पीछे तमाम तरह की ताकतें काम कर रही होंगी। जैसे अखिलेश जी ने कहा भी कि उनके पीछे एक ऑपरेटर कोई और है। अब लोकतंत्र में आप किसी को कौन ऑपरेट कर रहा है ये ब्लेम भी नहीं कर सकते हैं कि कौन किसको ऑपरेट कर रहा है। तो ये राजभर जी 3-4 साल पहले हम आपके स्टूडियो में इनसे हमने सवाल जवाब भी किए थे।
जी
ये मंत्री थे पिछली सरकार में और फिर आधे में ये बाहर हो गए, पैदल हो गए, फिर ये समाजवादी पार्टी के साथ आए। अब ये ऐसा कहा जाता है कि उनके निजी मसले थे, प्राइवेट मसले थे जो पूरे नहीं हुए और उससे वो नाखुश है समाजवादी पार्टी के जो प्रमुख है akhilesh yadav जी से। तो तमाम तरह की चीजें होती है। लेकिन मैं एक बात कहता हूं कि उत्तर प्रदेश जैसे विशाल प्रदेश में और ये क्षेत्रीय पार्टियां, दो क्षेत्रीय पार्टियां या तीन क्षेत्रीय पार्टियां एक साथ मिलकर के रह सकेंगी, ये बड़ा टेढ़ा सवाल उत्तर प्रदेश की राजनीति में है।
जी,
खासतौर पर जो संजय निषाद जी की पार्टी और ओम प्रकाश राजभर की जो पार्टी है, इन सब पार्टियों के साथ ये लुका छिपी का खेल भारतीय जनता पार्टी भी खेलती रही और akhilesh yadav भी खेलते रहे, बाकी पार्टियां भी खेलती रही। लेकिन अल्टीमेटली जो गोल है, जो लक्ष्य है कि उत्तर प्रदेश में विपक्ष मजबूत होना चाहिए और मजबूत विपक्ष का डेमोक्रेसी में उत्तर प्रदेश की जनता की आकांक्षाओं को पूरा करने में बहुत बड़ा योगदान है, उससे धक्का लगा इससे।
वही चीजें हैं कि ये अपनों से लड़े, अपने आप से लड़े या फिर सत्ता पक्ष से लड़े।
जी
ठीक है, उमाशंकर जी, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले हैं om prakash rajbhar, क्या वो akhilesh yadav की दी हुई गाड़ी से पहुंचेंगे या प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान गाड़ी लौटा देंगे?
नहीं राहुल जी, इस बात को आप ध्यान रखिए, माननीय नेता om prakash rajbhar तो ऐसे नेता है, 2 साल सत्ता में रहे और बीजेपी को जितना सुनाना था, जितना कहना था हक अधिकार के लिए बहुत कुछ कहे। अगर कमाए होते, मलाई खाए होते लोगों की तरफ, तो इस बात को आप ध्यान रखिए कि बीजेपी ईडी से लेकर के सीबीआई तक लगा दी।
वो तो बीजेपी थी कि सुन ले गई, लेकिन akhilesh yadav नहीं सुन पा रहे हैं। उमाशंकर जी,
और सुनिए राहुल जी, माननीय नेता om prakash rajbhar जी ऐसे नेता है कि 3 साल विधायक रहे सत्ता में निकलने के बाद, लेकिन विधायक आवास में नहीं रहे, भाड़े पर रहे लखनऊ में। अब यह कह दीजिए कि वह भाड़ा जो है वह सपा के लोग भरते थे या बसपा के, ये तो गलत है यार।
सर जब इतनी खुददारी है, उमाशंकर
इस तरह का आरोप देखिए झूठी मोटे।
जी जब इतनी खुददारी है, जब इतनी खुददारी है, आप उमाशंकर जी, जब ओम प्रकाश राजभर में इतनी खुददारी है तो फिर जवाब देना चाहिए।
और ऐसी मैंने बताया, पार्टी के पास आज भी 200-2500 गाड़ियां ऐसे फुल टाइम कार्यकर्ता रखे चल रहे हैं।
भुवन जोशी जी भी कह रहे हैं कि अगर गाड़ी वहां है, ये बात सामने आई है, तो हमें लगता है कि समाजवादी पार्टी और SBSP को जवाब देना चाहिए जनता को। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं।
नहीं, देखिए सवाल नहीं, देखिए जवाब तो हम लोग दे ही रहे हैं।
क्यों? एक मिनट बात सुनिए उमाशंकर जी, इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि देखिए, सुनिए सुनिए
इस तरह के सुनिए और वो भी सुनिए, आप देखिए उस मॉडल को, बहुत पुराना मॉडल है, उतना पुराना मॉडल कौन किसको लेता है।
उमाशंकर जी महान दल के नेता महान दल के नेता केशव से गाड़ी वापस ली गई थी। उस नजर से जनता भी देख रही है।
तो उनका हो सकता है, लेकिन माननीय नेता ओम प्रकाश राजभर के लिए जो सत्ता का मलाई छोड़ करके आया वो 2 साल मंत्री रहने के बाद भी उसको इस गाड़ी की कोई जरूरत नहीं है।
अब सर अंदर की खबर क्या है हमें क्या पता, कौन मलाई की सत्ता छोड़ा, किससे छुड़वाया गया, क्या है हमें नहीं पता, लेकिन गाड़ी का तो पता बता दीजिए।
नहीं, ये दुनिया जानती है, ये पूरा उत्तर प्रदेश जानता है।
गाड़ी का पता सर, बंद कमरे में क्या हुआ किससे पता, वो छोड़िए, गाड़ी का पता बता दीजिए, कहाँ है गाड़ी वो।
लेकिन कल ये क्लियर हो जाएगा कि हम राष्ट्रपति चुनाव में हम किसको सहयोग करने जा रहे हैं, कल यह बात क्लियर हो जाएगी राहुल जी।
अच्छा, गाड़ी अगर मिल जाती है राजभर जी को तो गठबंधन बना रहेगा या खुद छोड़ देंगे गठबंधन, गाड़ी भी छोड़ देंगे, गठबंधन भी छोड़ देंगे?
गाड़ी का सवाल ही नहीं, मैंने कहा ऐसी बहुत सी गाड़ी के लिए गठबंधन नहीं बताइए, भाजपा तो सब कुछ देने के, लेकिन जिस गरीब हक अधिकार आदिवासी महिला और अल्पसंख्यक की राजनीति करते हैं, अगर उसकी बात आए तो गाड़ी बहुत बड़ी मायने नहीं रखती है। माननीय नेता ओम प्रकाश राजभर तो सत्ता को छोड़ के आए थे, देश के दूसरे ऐसे मिनिस्टर है, इस बात को आप ध्यान रखिए।
तो कब वापस कर रहे हैं? उमाशंकर जी, आप बहुत बेहतर प्रवक्ता हैं SBSP के, कब वापस कर रहे हैं गाड़ी? अखिलेश मांगे उससे पहले वापस कर दीजिए।
गाड़ी सुनिए, जिस कार्यकर्ता की रही होगी लेके जाएगा। वह तो मैंने कहा अभी उपचुनाव का हो सकता है कोई फुल टाइमर कार्यकर्ता वह लेके आया हो, और अभी तक हम गठबंधन में हैं। कल घोषणा करने के बाद तो हम राष्ट्रपति चुनाव के लिए कल घोषणा करने वाले हैं कि किसको समर्थन दे रहे हैं।
ठीक है, दो मिनट का टाइम है, 1 मिनट जोशी जी और 1 मिनट आलोक जी आपको।
बाकी उसमें गाड़ी आए और जाए, आज भी सपा कार्यकर्ता पार्टी के कार्यालय पे आते हैं, हमारे कार्यकर्ता उनके।
पहले आलोक जी बोलिए।
कहना है कि देखिए, ओम प्रकाश राजभर जी अपनी एक पार्टी के नेता है, उनका पास कुछ उनका अपना वोट है, जिसको लेने के लिए akhilesh yadav जी ने पूरा जालबट्टा तैयार किया। हमने तो ओम प्रकाश राजभर जी का कभी अपमान नहीं किया, चाहे गठबंधन में रहे या गठबंधन छोड़ भी गए, कभी अपमान नहीं किया। लेकिन इस तरह से अपमान किया जा रहा है समाजवादी पार्टी के द्वारा। गाड़ी की बाकायदा जो है प्रेस में रिलीज किया जा रहा है कि जो है पुराने गाड़ी वहां खड़ी है, उसकी वीडियोग्राफी कराई जाती है और बताया जाता है समाजवादी पार्टी के नेता के नाम पे। अरे इतना तो कम से कम नहीं कोई नीचे गिरता है कि अपने गठबंधन के नेता की बेइज्जती इस तरीके से करे।
ठीक है जोशी साहब।
क्या राजभर जी का आप अपमान करते हैं?
भुवन जी,
आप उनको बुलाते नहीं बैठकों में, आप राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार सामने उनका डिबेट करते हैं और उसके बाद बेइज्जती करते हैं इस तरीके से।
ऐसा है क्या भुवन जी? वो तो ऐलान करने, प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं om prakash rajbhar, देखिए क्या क्या करते हैं, गाड़ी वापस करते हैं, गठबंधन वापस लेते हैं, पता नहीं क्या क्या होने वाला है। जोशी साहब,
मुझे उमाकांत लखेड़ा जी का जवाब देना है, हमारे बहुत पुराने मित्र भी है, इनको मेरा नाम याद आ जाएगा।
सर एक पत्रकार को क्या जवाब देना है?
मैं इनको कहना था, नहीं
पत्रकार का काम है सवाल उठाना, सवाल पूछना। छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए
वो हमारे मित्र भी है। आपका जवाब दे दीजिए, आपका दे दीजिए जवाब, आप बोलिए, क्वेश्चन पूछिए।
सर। कब गाड़ी वापस मंगा रहे हैं आप लोग? मान लीजिए कल गठबंधन का ऐलान कर देते कि टूट रहा है गठबंधन, हम हट रहे हैं, तो गाड़ी वापस मंगवा लेंगे आप लोग?
देखिए, हमारे नेता माननीय akhilesh yadav जी जो लड़ाई लड़ रहे हैं, निश्चित तौर पे हेट पॉलिटिक्स के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे हैं।
कौन सी लड़ाई, गाड़ी वाली या गठबंधन में सब बना रहे वो वाली लड़ाई?
हेट पॉलिटिक्स जो भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश में जो सौहार्द खराब कर रही है,
सर मेरे सवालों का जवाब ही नहीं दे पा रहे हैं जोशी साहब आपसे। आप तो बहुत बहुत खांटी समाजवादी और बहुत बेहतर प्रवक्ता हैं समाजवादी पार्टी के।
दंगाइयों के साथ तो आपकी पार्टी देती है, आतंकवादियों के मुकदमे आपकी पार्टी वापस लेती है, अपराधियों वाली पार्टी आपकी पार्टी है, और आप कह रहे हेट पॉलिटिक्स बीजेपी करती है।
हमारे लिए
भुवन जी, कौन आतंकवादियों के साथ दे रहा था मुकदमे?
आप 80-20 आप आतंकवादी, आप आतंकवादी, आप सुन लीजिए जवाब, आप जवाब सुन लीजिए।
कौन वापस ले रहा था आतंकवादियों के? दंगाइयों का समर्थन कौन कर रहा था? हेट पॉलिटिक्स कौन कर रहा है? आप भाषा पे आरोप लगा रहे हैं। अरे अपनी गरेबान में झांक करके देखिए, हेट पॉलिटिक्स कौन करता है, कौन तुष्टिकरण की राजनीति करता है, कौन दंगाइयों के साथ खड़ा होता है, दंगाइयों को सपोर्ट करता है।
कंधार आतंकवादियों को कौन छोड़ने गया था? कंधार आतंकवादियों को कौन छोड़ने गया था? आप बताइए, देश को बताइए, कंधार आतंकवादियों को छोड़ने कौन गया था?
अब क्या आपने आतंकवादियों के मुकदमे वापस नहीं लिए? संकट मोचन में बम विस्फोट करने वाले वली को आपने मुकदमा वापस लेने के लिए नहीं कहा था, किया था?
आप बताइए देश और प्रदेश को। रेड कारपेट पे बैठाकर कंधार छोड़ने का कौन कर रहा था?
वो तो हाईकोर्ट ने रोका।
आप बताइए, 80-20 की बात कौन करता है?
आपने फांसी लगाई आपने जो है हमला करने वाले, हमने जो फरीदाबाद और लखनऊ में बम विस्फोट करने वाले लोग, हम जो है फांसी
आप बताइए, 80-20 की बात कौन करता है? एक वर्ग की बात कौन करता है? देश और प्रदेश को बताइए, आप बताइए ना, 80-20 की बात क्यों करते हो?
बहुत बहुत धन्यवाद आप चारों
आप कंधार आतंकवादियों को छोड़ने गए
कराए।
मेहमानों का सबसे बड़ा मुद्दा में जुड़ने के लिए।
कि नहीं गए थे? आप।
जाहिर तौर पर जिस तरीके से आप प्रेस कॉन्फ्रेंस भी om prakash rajbhar करेंगे, लेकिन उससे पहले जो तस्वीर सामने आई, SBSP के ऑफिस में एक गाड़ी खड़ी मिली, बड़ी गाड़ी, कहा जा रहा है कि समाजवादी पार्टी की तरफ से दी गई om prakash rajbhar को जो गाड़ी है उसकी तस्वीर है। लेकिन SBSP के नेता कहते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है, बेकार की चीजें हैं। लेकिन सवाल इस बात को लेकर है कि जो पिछले दिनों एसी वाला बयान राजभर ने दिया, क्या ये गठबंधन में भारी पड़ रहा है? और इसी वजह से ये कहा जा रहा है कि गठबंधन में जब ये गठबंधन हुआ था तो सभी गठबंधन साथियों को गाड़ी दी गई थी, क्योंकि इससे पहले जो तस्वीर आई थी महान दल से गाड़ी वापस ली गई थी। क्या कुछ ऐसा भी राजभर के साथ होने जा रहा है? प्रेस कॉन्फ्रेंस में बहुत कुछ चीजें सामने आएगी और ये भी देखना होगा क्या ये वाकई सपने साकार करने वाला गठबंधन था या फिर बेकार गठबंधन है। Sabse Bada Mudda में बस इतना ही।